Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Forward Studies. My name is Rishi Raj और आज हम REASONING के 20 क्वेश्चंस के सेट लेकर आए हैं आपके लिए। और ये आपका असिस्टेंट टीचर प्राइमरी का क्वेश्चन है, 2019 में इसका पेपर हुआ था, ठीक है। ये PYQ क्वेश्चन है और जैसा कि हमने प्रॉमिस करा था आपसे कि हम ऐसे ही PREVIOUS YEAR QUESTIONS आपके सामने लेकर आते रहेंगे, तो आज हम ये क्वेश्चन लेकर आए हैं और आपको वैसे ही उसी शिद्दत के साथ इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है, इस सेट को भी सॉल्व करना है, ताकि आपके और भी अच्छे से कॉन्फिडेंस आपकी बढ़ती चली जाए प्रैक्टिस लेवल में, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं भाई। देखो आपसे ये कह रहा है कि इसका जो आकृति, प्रश्न आकृति, तो कोई बड़ी बात नहीं, अगर बड़ी बात नहीं, अगर हिंदी में आपको दिख रहा है ना तो कोई इशू नहीं, मैं बाइलिंगुअल ही लेके चलूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा REASONING में, ठीक है। तो इसका same as it is figure कहाँ बनेगा, तो देखो आपसे ये तीन तो दे दिया, इसका जस्ट अपोजिट ये वाला जो है इसका अपोजिट कहाँ बनेगा, इस क्वेश्चन मार्क पे बनेगा। तो देखो ये एरो है तो भाई सॉरी ये आपका एक रेक्टेंगुलर है तो ये भी रेक्टेंगुलर बनेगा। तो देखो रेक्टेंगुलर कहाँ है, देखो ये इसलिए बाहर हुआ क्योंकि इसका जो रेक्टेंगुलर पोर्शन था वो अपोजिट में था, तो ये तो ऐसे ही नहीं होगा। पहले एलिमिनेट कर लिया करो जब भी क्वेश्चन आए ना, पहले ये देखो कि कौन नहीं होगा। अब अगर तुम ध्यान से देखो तो ये क्रॉस बना रहा है, ये देखो क्रॉस बना रहा है ना ऐसे करके, तो इधर वाला क्रॉस आ रहा है इस तरफ, तो देखो ये नहीं आ रहा, ये भी नहीं आ रहा, और ये जो आपका आ रहा है ये पूरा आ रहा है, जबकि देखो यहाँ पे आपका पूरा इधर टच नहीं कर रहा है इस तरफ, तो ये ऐसे ही बाहर हुआ। और अगर हम इस ऑप्शन को देखें, इसको थोड़ा सा नीचे ले आते हैं यार, ठीक है, तो ये तो भाई कहीं से कुछ दिख ही नहीं रहा वैसा, ठीक है, क्योंकि ये आपका यहाँ से टच ही नहीं हो रहा, तो अगर ये नहीं हो रहा तो ये भी बाहर हुआ। तो अगर आपने तीनों ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए तो बचा कौन सा, सेकंड वाला। या तो आप तुम सीधा आंसर से पहुंच जाओ या अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हुए पहुंच जाओ, तो ये आपका सही हो गया, ठीक है। तो आते हैं आते हैं अगले क्वेश्चन पे कि आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये दो तरीके होते हैं, या तो आप इसको परसेंट मान के करें या फिगर वाले करें। तो आप अभी के समय फिगर मान ले मानकर अगर आप करोगे तो कभी भी कोई लेंदी क्वेश्चन भी आएगा ना तो आप वहाँ कंफ्यूज नहीं होगे यार, ठीक है। आपसे कथन को, मतलब इसको कथन को हम बोलते हैं स्टेटमेंट। क्या बोलते हैं भाई, ये होता है आपका स्टेटमेंट। और ये जो निष्कर्ष होता है इसको हम बोलते हैं कंक्लूजन। क्या कहते हैं, कंक्लूजन। तो आपको दोनों को बहुत ध्यान से समझना है। सभी जे एम है, मतलब ऑल जे आर एम, तो जो सभी बोलेगा वो अंदर, और जे किसके अंदर आ रहा है, एम, तो एम हो गया बाहर, ठीक है यार। कुछ एम ए है, मतलब सम एम आर ए या सम ए आर एम, तो कुछ है ना, तो कुछ आपके एम ए पार्ट है, तो इसको ऐसे कर लो यार, ठीक है भाई। तो एम आपका ए हो गया, कुछ ऐसे आपका बन गया। अब इन निष्कर्ष पे आओ, स्टेटमेंट बहुत ध्यान से करना। कंक्लूजन आपसे ये पूछ रहा है कि कोई ए जे नहीं है, क्या कोई ऐसा ए है जो जे नहीं है, तो आप श्योर नहीं हो ना इसके लिए, मान लो हो भी सकता नहीं भी हो सकता, जब श्योर ना हो तो आप नहीं करेंगे, तो आप पहले पे ऐसे टिक कर देना साइड में ऐसे रख के। दूसरा हो, कुछ ए एम नहीं है, कुछ ए एम नहीं है, देखो आपसे ये तो है ना कि कुछ ए एम है, तो एग्जैक्ट तो नहीं पता है, मान लो पूरा भी हो सकता था यार, इसलिए हम ये भी नहीं कह सकते हैं। तो इस हिसाब से दोनों नहीं दिख रहा है तो आपका दोनों कौन, दोनों ठीक है, ठीक है, दोनों नहीं करता, मतलब फोर्थ ऑप्शन सही हो गया, ठीक है भाई। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से समझिएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री, ये क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग का सवाल आ रहा है, तो आपको इसकी पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके क्या पॉइंट होते हैं, मतलब क्या इसके कोड होते हैं। तो एक कोड आपने सुना भी होगा शायद जब आप तैयारी में सीरियसली कर रहे हो, ई जो टी भाई, ठीक है, ई जो टी। तो ई जो टी अगर आप ध्यान से देखो तो ई जो टी का मतलब हुआ ई का जो ऑर्डर है वो फाइव है, जे का जो है वो टेन है, ओ का जो है वो फिफ्टीन है, टी आपका ट्वेंटी है और वाई आपका ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछता एफ तो तुम बोलोगे ना ई अगर फाइव है तो एफ हमारा सिक्स हो गया। अगर आपसे कोई बोलता है एस तो देखो एस टी से पहले आता है, तो टी अगर ट्वेंटी है तो टी से पहले कौन आ रहा है नाइनटीन, मतलब एस की वैल्यू होगी नाइनटीन। तो तुम इस ट्रिक से पता लगा लोगे। अब देखो जी है तो जी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो जी रिप्रेजेंट कर रहा है भाई सेवन को। अगर आप ध्यान से देखो तो जी आपका सेवन है, तो हम सेटिस्फाई कर गए। आर आर एटीन है, देखो एटीन आ रहा है, बिल्कुल ठीक कहा। वैसे ही फ्रेम, फ्रेम में देखो एफ सिक्स होता है तो सिक्स को कर रहा है, तो हमारा पूछ क्या रहा है, जीन्स का पूछ रहा है, जीन्स की कोडिंग क्या होगी, तो तुम जीन्स को ऐसे लिख लो पहले जे ई ए एन एस, ठीक है। तो देखो जे क्या होता है, जे टेन होता है, ठीक है। ई कितना होता है, ई भाई फाइव होता है। ए कितना होता है, ए वन होता है। एन कितना होता है, एन फोर्टीन होता है। एस कितना होता है, एस नाइनटीन होता है। प्रैक्टिस करोगे तो तुमको भी याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको डायरेक्ट यहाँ मिल गया, तो आपका फोर्थ वाला ऑप्शन सही हो गया। तुम ऐसे भी देख सकते थे कि जे तुम्हारा टेन है लेकिन यहाँ फिफ्टीन है, तो ये दोनों ऐसे ही बाहर हो गया, ठीक है। और लास्ट में तुम देख सकते थे वन, बट वन तो है नहीं, ए तो है नहीं यहाँ पे, यहाँ तो एस है, तो ये ऑप्शन ही बाहर हो गया। तो तुम्हारा टाइम भी बच जाता और आपके अकॉर्डिंग है आप कैसे इसको हैंडल करते हो, क्योंकि वहाँ प्रेशर आपके ऊपर रहेगा, आप अकेले हो एग्जाम में, आपको अपना पूरा दिमाग लगाना है और बेहतरीन वाला लगाना है कि आपका समय भी बचे और आंसर में गलती ना हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं भाई। क्या कह रहा है आपसे कि कितनी रेखाएं संख्याएं हैं, मतलब रेखाएं मतलब ये लाइन है, ये आपके नंबर्स हैं और ये आपके अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है। कितनी रेखाएं संख्याएं हैं, तो रेखाएं कौन है, देखो ये वाला है जो आपका रेक्टेंगल है, ठीक है। और संख्याएं कौन है, ये वाला जो आपका ये वाला रेक्टेंगल, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। तो भाई देखो कितनी रेखाएं संख्याएं हैं, तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये रेखाएं हो गया और संख्याएं में आपका पांच हो गया। इसका मतलब आपको ट्राइंगल वाला इंक्लूड नहीं करने को कह रहा था, तो ये सोलह इधर हो गया, पांच इधर हो गया, तो संख्याएं और रेखाएं कितनी है, sixteen plus five is equal to twenty one, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये फाइव तो आपका अक्षर में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आपसे पूछ क्या रहा है, संख्याएं रेखाएं रेखाएं पूछ रहा है ना, कितनी संख्याएं रेखाएं, तो ठीक है आप ये कर सकते हो, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नंबर फाइव। होप आप समझ पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये अभी चल रहा है मार्केट में, ठीक है। मार्केट इन द सेंस ये एग्जाम के अभी ये वायरल क्वेश्चंस में से एक है और ये अभी नया उठा है, एक दो साल से ये चल रहे हैं बहुत अच्छे लेवल पे। अगर ध्यान से देखना, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन वाला क्वेश्चन है, तो दो चीज़ें होती है, क्लॉकवाइज बोलेगा तो कोई चीज़ ऐसे मूव कर रहा है, एरो देखना जब आपकी घड़ी की सुई चलती है। एंटी क्लॉक बोलेगा तो जस्ट इसका उल्टा इस तरफ से चलेगा, ठीक है ना। तो बस इस एंगल को समझ लेना, इसको हम आपको एक ऐसा डिग्री से ट्रिक से बताएंगे कि आपके एकदम कम समय में आपके आंसर हो जाएंगे यार। तो जब भी तुमको क्लॉक बोले ना तो तुम इसको मानना प्लस, जब तुमको एंटी क्लॉक बोले तो तुम इसको मानना माइनस, खत्म बात, ठीक है।
अब तुमसे पूछ रहा है 372 डिग्री इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। आपसे क्या पूछ रहा है, पेन जो है 372 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गया है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखो, अगर आप ये इंग्लिश में था तो मैं इसकी हिंदी कर दे रहा हूँ, हिंदी था इंग्लिश कर दूँ, कोई इशू नहीं आएगा यार, ठीक है। तो 372 को प्लस में मान लेना क्योंकि क्लॉकवाइज है, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है कि ये रोटेट करता है 476 इन एंटी क्लॉक। एंटी क्लॉक मतलब माइनस, तो माइनस इसको आपको माइनस करना है यार। तो आप ऐसे भी ले सकते हो, बड़े से छोटा घटा सकते हो, कोई इशू नहीं है। साइन ऊपर में माइनस का लगा देना, कोई दिक्कत नहीं होता। 104, अब 104 जो ये आया है ना भाई, ये आपका माइनस में आया, इंटीजर आपने पढ़ा होगा क्लास सिक्स में, तो ये माइनस वन जीरो फोर आया। माइनस वन जीरो फोर का मतलब 104 डिग्री अभी एंटी क्लॉकवाइज में है ये। फिर क्या कह रहा है, again it is rotated by 234 degree in anti clock, मतलब अब ये फिर से 234 एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉक अभी हमने सीखा माइनस लगाना है, तो इसको माइनस टू थर्टी फोर, तो आपको पता है माइनस माइनस क्या होता है, प्लस, तो जोड़ दो 4 और 4 8, 3 और 3, अभी भी क्या है माइनस, मतलब अभी 338 आपका क्या आ रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है। फिर आपसे क्या कहता है, finally rotated by 458 in clockwise direction. अब ये 458 क्लॉकवाइज कर रहा है, क्लॉकवाइज मतलब प्लस, तो 458 को प्लस कर लो, 8 को 8 0 हो गया, 5 में से 3, देखो प्लस माइनस तो माइनस ही होता है ना भाई, तो हम इसलिए माइनस कर रहे हैं। 5 में से 3 गया 2 और 4 में से 3 गया 1, 120 डिग्री पॉजिटिव में आया क्योंकि ये बड़ा है, तो 120 डिग्री पॉजिटिव का मतलब ये क्लॉकवाइज आ गया, ठीक है। अब तुमसे क्या पूछता है, now it is pointing towards east direction. जैसे तुमने 120 डिग्री किया ना तो ईस्ट पे आ गया, तो बताओ it in which direction it was pointing initially. तो जब ये 120 डिग्री करने के बाद ईस्ट पे आया तो पहले क्या था, तो तुम याद रखना, इसको पता है ये ईस्ट होता है भाई, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है। इसका मतलब ये यहाँ पे 120 डिग्री आया ईस्ट पे, तो पीछे जाओगे ना, 120 डिग्री पहले जाओ, तो आपका 90 डिग्री तो ये हो गया, ठीक है। अब आपसे क्या पूछ रहा है, अब आपसे पूछ रहा है, अ, 30 डिग्री और, तो 30 डिग्री और मतलब इस तरफ चला जाएगा। तो देखो ये नौ वेस्ट की तरफ आ रहा है तो आपका आएगा नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो आप 90 डिग्री इधर चले गए, फिर 30 इधर चले गए, 120 डिग्री था तो 120 डिग्री आपका क्या आ रहा है, नॉर्थ वेस्ट। बट यहाँ पे ये नॉर्थ ईस्ट है, इसको काट लेना, नॉर्थ वेस्ट इसका राइट आंसर होगा भाई, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कभी-कभी क्वेश्चन इसलिए गलत देते हैं ताकि आप एक क्वेश्चन के बीच में इतना फंस जाओ, इतना फंस जाओ कि आपके जो, अ, सही होने वाले चांसेस उसमें अपना टाइम वेस्ट कर दो, ठीक है। तो जब आपको लगे क्वेश्चन गलत है तो एक बार ही करके आगे बढ़ जाना, बाकी क्वेश्चन ट्राई करना, जब सब हो जाएंगे तो दोबारा इस पे आना, ठीक है। आप एक ही समय पूरा वेस्ट मत कर देना जी, नहीं तो आपका समय और ख़त्म हो गया, फिर आपके जो आते वाले क्वेश्चन है वो भी छूट जाएंगे यार। अगर आप ध्यान से पढ़ो तो ये भी वही खेल है, कुछ कोडिंग डिकोडिंग रिलेटेड है, बट ये बन जाएगा आपसे। देखो के आर को एन यू लिखा गया है, ठीक है, के आर एन यू, हम ऐसे कर लिया करते हैं। के से एन कितना बढ़ गया, एल एम एन तीन बढ़ गया, तो प्लस तीन हो गया ये। आर से भी कितना हो गया, एस टी यू, ये भी प्लस तीन हो गया, मतलब ठीक है। क्या ये यहाँ सेट हो रहा है, देखते हैं। अब टी वी है तो टी वी में तीन प्लस करो, टी में, टी में तीन जोड़ोगे, देखो टी होता है ट्वेंटी का, ट्वेंटी में थ्री ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री हमारा क्या होता है, तो भाई डब्लू होता है, तो ये आपका हो गया ट्वेंटी थ्री में क्या आ रहा है, डब्लू आ रहा है, ठीक है। और वी है, वी में भी थ्री जोड़ो तो डब्लू एक्स वाई, तो आपका डब्लू वाई आ रहा है। क्या ये सेट कर गया? हाँ बिल्कुल कर गया, तो आपका सेकंड ऑप्शन ठीक है। चलो बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आनी चाहिए, मेरे ख्याल से आप बहुत आराम से समझ पा रहे होंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आपसे ये क्या कहता है, इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं यार। अब आपसे पूछ रहा है कि select the odd word pair, मतलब इसमें से ऑड क्या है। अगर आप गौर से देखो तो यूटेंसिल के अंदर आपका स्पून भी आता है, ठीक है, आपका स्टेशनरी के अंदर पेंसिल आता है, फर्नीचर के अंदर चेयर आता है। इसका मतलब एक ऐसी चीज़ है जिससे ओरिजिन होके कोई दूसरी चीज़ आई है, मतलब एग्जाम्पल के रूप में सेकंड पार्ट है, उसका एग्जाम्पल ये वाला पार्ट है, सेकंड वाला, लेकिन इसमें उल्टा दे दिया, इसमें एग्जाम्पल ही फर्स्ट दे दिया। गारमेंट के अंदर शर्ट आता है ना, तो गारमेंट इधर होना चाहिए, इसलिए हमारा ये ऑड हो गया, ठीक है। तो एग्जाम में थोड़ा शांत मन से रहना, तभी इस चीज बेसिक बेसिक चीज़ों को आप पकड़ पाओगे, अदरवाइज इजी वाली चीज़ भी कंफ्यूज कर देंगी आपको। अब ये कौन सा डाइस है भाई, ये आपका ओपन डाइस है। देखो ध्यान से समझना, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना, सिंपली करना, एक छोड़कर दूसरा, एक छोड़कर मतलब ए के बाद एट, नाइन छोड़ देना, नाइन पकड़ के सेवन, ठीक है, और थ्री का उल्टा जो बच गया वो सी, ठीक है। अब एक बात समझो, आपसे कह रहा है दिए गए कागज को मोड़ने पर कौन सा घन बनाया जा सकता है, कौन सा बनेगा, और जब भी वो बनता है, इसका जब भी कोई क्यूब बनेगा ना, घन बनेगा ना, तो वो मैच नहीं करता, वो ध्यान रखना। अब जैसे तुमसे बोल रहा है कि ए थ्री सेवन, तो देखो ए थ्री सेवन, ठीक है, तो क्या ए का उल्टा थ्री है? नहीं, ठीक है, थ्री का उल्टा है सेवन, नहीं, तो अगर मैच ना करे ना तो डाइस बनता है, तो ये आपका वन सेटिस्फाई कर गया। अब दूसरा हो आपका नाइन सी भी देखो नहीं बनेगा, थ्री और सी देखो आराम से यहाँ पे सॉर्ट सॉर्ट कर गया, थ्री और सी सेम हो गया, तो इससे तो बन ही नहीं सकता, इससे बन ही नहीं, तो सेवन एट में क्या दिक्कत है, ए सेवन एट, अरे यार क्या है, ए तो आपका एट बन ही गया ना भाई, ए तो पेयर बन गया, तो ये भी पेयर बन गया। अगर पेयर बन गया तो डाइस नहीं बनेगा, तो यहाँ देखो पेयर नहीं बना था इसलिए क्यूब बन गया, ठीक है, समझ गए ना। ए थ्री सेवन था तो देखो ए थ्री और सेवन के साथ पेयर नहीं बना रहा था जो इसका ऑर्डर है, तो इसलिए बन गया। ए सेवन एट, तो ए के साथ एट तो बना ही गया, इसका मतलब ये सूट कर गया, अगर जहां ये सेट कर गया तो फिर डाइस नहीं बनाएगा, ठीक है ना। वैसे ही तीसरा था। अब आते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ आपसे ये कह रहा है, ठीक है, देखिए अब क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। ये क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है आपके, अगर ध्यान से देखो जी के के एफ, मतलब ये आपके अलग अलग टर्म्स में सीरीज दे रखी है और आपसे पूछ रहा है कि जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा। तो तुम देखो कि जी के नंबर उठा लो, जी के तुम्हारा के एफ लिख रहा है, तुम ऐसे भी देख सकते हो 28 से 40 हो गया, 12 इंक्रीज हो रहा है, तो अगला क्या आएगा, 64 ही आएगा यार। तो देखो अगर तुमने गौर से 64 देखा तो भाई 64 तो ये चारों ऑप्शन है, तो ये काम नहीं करेगा, फिर हमको अल्फाबेट चलना पड़ेगा। तो जी तुम्हारा क्या हो गया, जी तुम्हारा के हो गया, एच आई जे के कितना इंक्रीज कर गया, प्लस फोर। अब के तुम्हारा एफ, मतलब ये अब ये एक तो बढ़ रहा है बट दूसरे वाले अल्फाबेट में माइनस हो रहा है, तो के से एफ में तो जी एच आई जे के कितना माइनस हो रहा है, माइनस फाइव हो रहा है। तो एक वाला तो प्लस फोर हो रहा है, दूसरा माइनस फाइव। तो अब देखते हैं ओ, ओ में प्लस फोर कर लो, पहले के में चेक कर लो, ऐसा ही हर जगह तो नहीं हो रहा, कोई दिक्कत तो नहीं है। के से O, L M N O, हाँ ठीक है, फोर बढ़ा, और दूसरा एफ से ए हो गया, तो जाहिर सी बात है माइनस हुआ होगा, ठीक है, सेट कर गया। तो ओ के बाद क्या आएगा, फोर, ओ के बाद पी क्यू आर एस, ठीक है, तो ओ के बाद आपका एस हो गया, और इसमें फाइव घटाना भी, तो देखो एस कहाँ कहाँ यहाँ, अच्छा फिर आप दोनों में से कंफ्यूज हो गए। अब आपका ए है तो ए से फाइव कम करना है आपसे, ठीक है, तो ए कौन से पोजीशन पे होता है, तो ए वन पोजीशन पे होता है, ठीक है, और फाइव कम करोगे तो आप कहाँ पहुँच जाओगे, आप पहुँच जाओगे भाई twenty six, twenty five, twenty four, ठीक है, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, तो और ट्वेंटी टू, तो इसका मतलब फाइव करके ट्वेंटी टू, मतलब आप पहुंच जाओगे वी पे, तो एस के बाद हो गया वी, तो आप इसको डायरेक्ट भी ऐसे कर सकते थे। अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन, अगर आप ध्यान से देख पाओ तो बाबू क्वेश्चन नंबर टेन हम कैसे सॉल्व करेंगे यार। क्वेश्चन नंबर टेन इसको हम थोड़ा स्क्रॉल कर लेते हैं, ठीक है। देखो यदि ए प्लस बी का अर्थ है कि ए बी का पिता है, आपसे देखो सिंपल सी बात है, जब भी ऐसा ये क्वेश्चन आए आपका, इसको हम ब्लड रिलेशन कहते हैं, तो आप पहले ऑप्शन को भी देख लेना इस क्वेश्चन में, उसके बाद क्वेश्चन पढ़ना। चलो ऑप्शन देखते ही लग रहा है कि बड़ा है। उसके बाद बोलता है कि ए माइनस बी का अर्थ है कि ए बी की बहन है, मतलब ए बी की सिस्टर है। ए डिवाइड बाय बी का अर्थ है कि ए बी की पत्नी है, मतलब ए जो है वो बी की वाइफ है। और ए इंटू बी का अर्थ है ए बी का पुत्र। आप समझ गए होंगे इस बात को। देखो हमको पूरा करने से मतलब तुम ये देखो कि तुमसे पूछ क्या रहा है, तुमसे ये पूछ रहा है कि कौन सा एस को पी की बहन दर्शाता है, मतलब एस और पी, मतलब जो एस होंगी वो इनकी क्या होंगी, सिस्टर होंगी, ठीक है, पी की। तो तुम ये देखो कि एस पी कहाँ है, देखो यहाँ है एस पी, और एस पी कहाँ है, देखो यहाँ है, और कहाँ है, यहाँ है। अब इसमें थोड़ा सा दूर है। चलो अब यहाँ देखो एस के बाद क्या डिवाइड है, तो डिवाइड में क्या कह रहा है यार, डिवाइड में कह रहा है कि ये तो ए और बी की पत्नी है, यहाँ तो सिस्टर बोल रहा है, तो ये तो ऐसे ही बाहर हो गया, ठीक है। S into P, S into P में क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि ए बी का पुत्र, यहाँ तो सन मतलब बच्चे वाली बात है, यहाँ तो सिस्टर है ही नहीं, तो ये भी गलत हुआ। थर्ड में आपसे पी इंटू एस, ये वही है मल्टीप्लाई, तो फिर से ही आपका सन का पूछ रहा होगा बेटे का, तो ये भी नहीं हुआ। अब तीन में से नहीं हुआ तो आपका चौथा ऑप्शन सही हो गया, ठीक है भाई। या तो आप ऐसे जा सकते थे, ए प्लस क्यू कह रहा है, तुम ए ऐसे लेते फिर प्लस क्यू करते, मतलब ए जो है बी का पिता है, मतलब इसको ऐसे करके प्लस दस आते और आपको ये फादर ऐसे करके बताते, और यहाँ बी के जगह क्यू। तो या तो ये मेथड था। तो अगर ये मेथड कब काम करेगा, जब यहाँ पे ऑप्शन दूर दूर हो, मतलब पी एस साथ में दे दिया, तो आपको हिंट्स कर रहा है कि तुम ऑप्शन से जाके जल्दी से फटाफट इस आंसर को कंप्लीट कर लो, ठीक है यार। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। कुछ लाल पीला है, मतलब लाल को हम मान लेते हैं ऐसे, अच्छा हिंदी है तो कैसे माने आप बताइए, ऐसे कर लें क्या, एल ल जो है वो पीला है, तो कुछ लाल जो है वो पीला है, ठीक है, ऐसे चल जाएगा। कोई पीला गुलाबी नहीं है, कोई जो पीला है वो गुलाबी नहीं है, मतलब ऐसे ले लो गुलाबी मतलब ग, ठीक है, कोई पीला जो गुलाबी नहीं है, ये ग मानना। उसके बाद कोई गुलाबी सफ़ेद नहीं है, कोई गुलाबी सफ़ेद नहीं, इसको स मान लो, ऐसे यहाँ लिख लो, ये अलग अलग टच नहीं हो रहा, ठीक है। अब ये हो गया तुम्हारा कथन मतलब स्टेटमेंट। कोई सफ़ेद लाल नहीं है, कोई सफ़ेद लाल नहीं है, क्या ये सही हो रहा है? मतलब सर हम एग्जैक्ट तो नहीं पता, एग्जैक्ट नहीं पता तो तुम इसको कट करो पहला। दूसरा, कुछ पीला लाल है, कुछ पीला लाल है, अरे हाँ ये तो सेट कर गया, तो दूसरे वाले में टिक कर दो। अब थर्ड देखो, कुछ गुलाबी पीला नहीं, ये गुलाबी है और पीला नहीं है, यहाँ क्या कह रहा है कि कुछ पीला गुलाबी नहीं है, हाँ बिल्कुल ठीक है, तो ये तो हमारा दिख रहा है। तो चलिए हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या कहता है वो देख लेते हैं। हाँ बिल्कुल ठीक है यार, हमारा जब आपको ये कह ही रहा है कि कुछ पीला गुलाबी नहीं और यहाँ पे कुछ गुलाबी पीला नहीं, तो सेटिस्फाई तो कर ही गया ना, ठीक है। तो ये आपका दूसरा और तीसरा क्या था, हाँ तीसरा आपका सही हो गया क्योंकि ये वाला थर्ड क्वेश्चन था, ठीक है। तो ऑप्शन दोनों निष्कर्ष मतलब टू और थ्री सही होते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब आपको ये आकृति मतलब ये फिगर वाला क्वेश्चन देख के बताना है कि कैसे सॉल्व करते हैं, मतलब कौन पूरा करेगी। तुम ध्यान से देखो इस चीज़ को, अगर ये है और ये है, ठीक है, ये दोनों, तो ये दोनों जब मिलेंगे तभी तो ये बनेगा। अब यहाँ पे ये है और ये है, तो जब ये दोनों मिले तब ये बना, तो इसका मतलब यहाँ पे ट्राइंगल है, तो यहाँ पे ट्राइंगल मिसिंग है, तो क्या यहाँ पे ट्राइंगल नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। तो आइए ऑप्शन में देखते हैं ट्राइंगल कहाँ है, तो हाँ बिल्कुल दिख गया आपको question number, option number four triangle missing है, ठीक है। तो आपका ये आंसर भी कंप्लीट हुआ। अब आते हैं अगले क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे यार, ठीक है। थर्टीन को देखते हुए समझना है, ये अच्छा क्वेश्चन में से है, सिटिंग अरेंजमेंट का टाइप क्वेश्चन है। आइए देखते हैं। तो आपसे कहता है पांच लड़कों P Q R S T तथा पांच लड़कियों, मतलब बॉयज़ की कैटेगरीज अलग बांटी इन्होंने P Q R S T, और गर्ल्स की इन्होंने अलग रखी है, मतलब जे के एल एम एन, ठीक है। अब आप देख पा रहे होगे कि पी और क्यू जो है वो एक लड़का है उनकी कैटेगरी में है, और जे के एल लड़कियों की कैटेगरी में है। तो आइए अब ध्यान से देखना, अब ऑप्शन क्या बोलता है, फिर आपसे बोलता है और इनकी चार सदस्यों की टीम है, मतलब एक ग्रुप में फोर मेंबर्स होंगे। पी तथा एम हमेशा साथ में जुड़ेंगे। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये लाइन को समझना है, इसको नोट कर लेना कि पी जहां रहेगा वहीं एम रहेगा, ठीक है। एन तथा एल समान टीम में नहीं होंगे, मतलब एन और एल जो होगा एक साथ नहीं होगा, ऐसे लिख लेना।
आर तथा टी हमेशा समान टीम में होंगे, तो आर टी एक साथ होंगे, ठीक है। किसी भी एक टीम में एक लड़की होना चाहिए, मतलब एक ग्रुप में क्या होना चाहिए, एक लड़कियां, तो लड़कियां मतलब आप मान लेके चलना कि जे के एल एम एन होना ही चाहिए, ठीक है। तो ये पांच कंडीशन, ये पांचवी, फोर्थ ग्रुप में ये आपको सेटिस्फाई कराता है। आइए देखते हैं ऑप्शन में इनमें से कौन सी टीम नहीं बनाई जा सकती है। तो नहीं बनाने वाले में देखते हैं पी एम जे एल। तो पी आपसे क्या कह रहा है, पी आपका पी एम, हाँ देखो पी एम एक साथ बोल रहा है तो भाई आना चाहिए, आना चाहिए, देखो ठीक है। जे और एल, जे और एल, तो एल है और जे है, ठीक है, तो एल और जे ये भी बनाया जा सकता, अच्छा नहीं पूछ रहा ना आपसे, तो ये तो बन सकता है, ये बन सकता है, तो ऑप्शन वन तो बन सकता है, तो इसलिए नहीं होगा, ठीक है। दूसरे में आओ Q S R P, Q S R P, Q S ये भी लड़का है, ये भी लड़का है, आर भी लड़का है और पी भी, ये चारों लड़का ही है। और आपसे कह रहा है क्वेश्चन में कि एक लड़कियां होना जरूरी है, जे के एल एम एन होना चाहिए, इसका मतलब ये नहीं बनाएगा, तो टू आपका ग्रुप नहीं बनाएगा, तो पहला ऑप्शन ये टू सही हुआ, ठीक है। थर्ड आओ L M Q P, L M देखो एम क्यू पी, इसका मतलब ये हुआ कि ये सभी, अच्छा ये तीन लड़कियां, दो लड़कियां भी हैं, दो लड़के भी हैं, तो ये भी तो ऐसे बना सकता है यार। और यहाँ पे कुछ ऐसा कह नहीं रहा है, यहाँ ये कह रहा है कि एल के साथ एन नहीं आना चाहिए। चलो देखते हैं, इसका मतलब ये ग्रुप बना देगा। फोर्थ पे आओ L R T N, L R, यहाँ तो कह रहा है कि आर के साथ टी नहीं आना चाहिए, आर और टी एक साथ आना चाहिए, तो आर सॉरी आना चाहिए, आर टी एक साथ आ रहा है, यहाँ भी आर टी एक साथ आ रहा है, मतलब ये ग्रुप बना सकता है। लेकिन अगर तुम देखो एल और एन एक साथ नहीं आना चाहिए, बट यहाँ तो आ गया एल और एन, इसका मतलब कि ये क्या हुआ, ये भी ग्रुप नहीं बनाएगा, क्योंकि आपसे बोल रहा है एन और एल एक साथ नहीं आना चाहिए। तो टू और फोर ये तो हमको दिख रहा है कि ग्रुप नहीं बनाएंगे, ठीक है, वन थ्री बना, बट यहाँ अच्छा कुछ और कह रहा है जी, इसमें तो आपको थर्ड भी ले रहा है, इसका मतलब थर्ड तो यार बनाना नहीं चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ एम की जगह एन होना चाहिए, जब एन होगा तो ये दोनों एक साथ नहीं आएंगे, तभी ये थर्ड कह रहा होगा, ठीक है, समझ गए ना, इसलिए थर्ड को थोड़ा सा यहाँ पे हो सकता है मिसप्रिंट, तो इस बेसिस पे ये कह रहा है, ठीक है। कभी कभी या तो फिर गलत भी दे देता है भाई आपको कंफ्यूज करने के लिए। बाकी आप इस क्वेश्चन को ध्यान से सॉल्व करके कमेंट पे भी अपने आंसर बता सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है इसमें से जो आपके क्वेश्चन है कौन सा सही फिगर बता रहा है, मतलब ये क्वेश्चन को घुमा के उल्टा आपसे पूछ रहा है, ठीक है। जब आप फिगर बनाते थे बट इसमें फिगर दे रखा है, अध्यापक, माता पिता और पुरुष, ठीक है। देखो अब आपसे अगर ध्यान से देखो तो माता भी अध्यापक हो सकते हैं, पुरुष भी अध्यापक हो, अध्यापक हो सकते हैं, ठीक है, टीचर। तो लेकिन माता और पुरुष सेम नहीं हो सकते, ये तो मेल और फीमेल जेंडर की बात आ गई, तो ऑप्शन वन तो एक साथ नहीं हो सकता। ऑप्शन टू में कह रहा है आपसे ये, इसका अगर तुम ध्यान से दिखाओ तो ये तुम्हारा अध्यापक हुए, सिंपल है। तो माता भी अध्यापक हो सकते हैं और पुरुष भी अध्यापक हो सकते हैं, ठीक है, इसलिए ये कह रहा है भाई। और ये ऐसा भी नहीं है कि तीनों नहीं होगा, क्यों? क्योंकि कोई ना कोई अध्यापक तो आपसे कह ही रहा है जिस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो बचा ये, अब ये तो सूट ही नहीं कर पा रहा, तो इसलिए ऑप्शन थर्ड आपका सही हुआ, ठीक है यार। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब देखो छह लड़कियाँ हैं और अच्छा ये क्वेश्चन आपका सीरीज सेटिंग अरेंजमेंट है, बहुत ध्यान से समझना। बच्चे क्या करते हैं ना, जैसे ही क्वेश्चन आता है एक ऐसे लाइन खींच लेते हैं और ऐसे ऐसे बनाने लग जाते हैं। इसमें आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे। आप ना लाइन मत खींचो, जो बोल रहा है वो करो। आपसे कह रहा है एफ जी एच जे के और एल एक पंक्ति में, मतलब एक सीरीज में छह लड़कियां हैं, सिक्स गर्ल्स हैं, और कहाँ की ओर उत्तर मतलब नॉर्थ की तरफ देख रही है, नॉर्थ मतलब ऊपर की तरफ देख रही है, ठीक है। अब देखो तो सिंपल सी बात है, लेकिन इस लाइन को समझो। लेकिन हाँ ये भी कहता है कि जरूरी नहीं कि इसी क्रम में, मतलब जरूरी नहीं कि एफ जे एच वगैरह सब एक ही साथ बैठी हुई हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, अलग अलग भी हो सकते हैं। एल तथा के छोरों पर बैठी, छोरों मतलब कि एंड पे बैठी, या तो तुम एल को इधर बैठाओ, के दोनों एंड पे बिठा लो, ऐसा भी तो हो सकता है के इधर बैठे एल इधर बैठे, तो तुम दोनों कंडीशन लेके चलो। फिर आपसे बोलता है कि एफ तथा के के मध्य केवल जी है, मतलब एफ और के के बीच में जी है, तो यहाँ के है और यहाँ एफ है, तो इनके बीच में क्या आएगा, जी आएगा। यहाँ बिठा लो, यहाँ के है यहाँ एफ है, तो इनके बीच में क्या आएगा, जी आएगा। देखो बन गया ना के जी एफ, बहुत बढ़िया यार। आगे देखो क्या बोलता है। उसके बाद बोलता है जे एच के तुरंत बाई है, देखो ना अभी जे का जिक्र है ना एच का, तो इसको छोड़ो, आगे बढ़ो। जी एफ के तुरंत दाईं ओर है, मतलब जो जी है ना एफ के राइट हैंड साइड पे है। जी जो है देखो यहाँ पे तो सेटिस्फाई कर गया, जी जो है एफ के राइट हैंड साइड पे, तो ये तो कर गया, लेकिन यहाँ पे तो लेफ्ट हैंड साइड पे है, तो ये सीरीज हमारा गलत हुआ, के जी एफ यहाँ पे नहीं चल पाया भाई, ठीक है। तो इसका मतलब ये सेटिस्फाई कर गया, तो तुमको इसी को लेके चलना। अब तुमसे बोल रहा है कि जे एच के तुरंत बाईं ओर है, तो यहाँ मान ले एच और ये मान लो जे बाईं ओर है ना, इसका मतलब ये वाला फिगर सही बना। अब देखो तुमसे पूछ क्या रहा है, ठीक है, ये एल है तुम्हारा। अब पूछ रहा है कि बताओ बाएं ओर से एफ का स्थान क्या है, बाएं ओर से मतलब लेफ्ट की तरफ एफ का क्या है, तो एक दो तीन चार, फोर्थ नंबर पे है ना भाई, तो इसलिए आपका चौथा कह रहा है। इसमें हिंदी और इंग्लिश में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, मैं आपको बहुत प्यार से हिंदी को इंग्लिश भी कर रहा हूँ, इंग्लिश को हिंदी में ही बता रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Forty four twenty two thirty, अच्छा ये माइनस भी हो रहा है फिर बढ़ भी रहा है, लेकिन जैसे तुम्हारी नज़र फोर्टी फोर और ट्वेंटी टू पे पड़ी तो आप तुरंत समझ गए ना कि ये तो यार फोर्टी फोर का हाफ है ट्वेंटी टू, लेकिन ट्वेंटी टू के बाद थर्टी थ्री हो गया, थर्टी थ्री के बाद सेवेंटी, तो ये कुछ भी हो रहा है, बढ़ भी रहा है घट भी रहा है, और लास्ट में टू ट्वेंटी सेवन। अच्छा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में ये भी बोल रहा है कि इनमें से कौन गलत है, मतलब ये जो चीज़ें आपको दे रखी है इनमें से एक ऑर्डर ऐसा भी है जो गलत है। तो देखो 44 से इंटू टू, देखो जब भी आपको ऐसा लगे ना कि बढ़ भी रहा है घट भी रहा है, ना आप प्रॉपर मल्टीप्लाई कर पा रहे हो ना प्रॉपर डिवाइड कर पा रहे हो यार, तो आप क्या करो दोनों भी कर सकते हैं हम, जब ऐसा हो तो। हाँ इसको अगर हाफ करोगे तभी तो ये 22 होगा, हाँ तो वन बाई टू कर दिया, तो यहाँ से प्लस हो गया, मतलब 22 से 33 हो गया, तो 33 कैसे हो सकता है, तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम थ्री बाई टू से। तो देखो कैसे चेक कर लेते हैं, twenty two into three by two, तो टू से ट्वेंटी टू इलेवन बार में, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, हाँ सेटिस्फाई कर गया। अब देखो यहाँ से आओ ट्वेंटी, ये तो ठीक है, अब इसको करो, देखो जब वन थ्री हो रहा है तो क्या यहाँ पे फाइव नहीं हो सकता ऑड नंबर में, तो देखते हैं थर्टी थ्री इंटू फाइव कितना हो जाएगा, thirty three one sixty five upon two, मतलब ये हो गया एट्टी टू पॉइंट फाइव, लेकिन यहाँ तो सेवेंटी टू पॉइंट फाइव है, इसका ऐसा तो नहीं कि यही गड़बड़ है, तो 82.5 अगर मान लो इस हिसाब से चलते हैं तो यहाँ पे इंटू सेवन बाई टू होना चाहिए, तो 82.5 को 7 से पहले मल्टीप्लाई कर लो, 55 33 कैरी 7 57 5 और इसको 2 से कर लो, हाँ यार कुछ तो है, सही कह रहा है, 288 ही बनेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये 72.5 यहाँ नहीं आना चाहिए, यहाँ 82.5 आना चाहिए, इसलिए ये वाला ऑर्डर गलत है, तो इसलिए ये वाला गलत है, इसलिए ऑप्शन ये सही हो गया, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन है, तो आप समझ पा रहे होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Shweta starts walking, after walking some distance he moves left. मान लो कोई श्वेता है वो चल रही है, तो इसे चला दो श्वेता को, ऐसी ही चलेगी सीधा, ठीक है। ये श्वेता लड़की है और जा रही है, उसके बाद चलते चलते वो लेफ्ट की ओर चली गई, लेफ्ट आपका इधर कह रहा है, ठीक है। She moves left, now after some distance she turns right, जब तक आगे गई उसके बाद ये एक और टर्न लेती है राइट, ठीक है। चलो एरो बनाते भी जा सकते हो आप, ठीक है, और अच्छा लगेगा। उसके बाद राइट गई, फिर सम डिस्टेंस के बाद फिर से राइट गई, तो एक और राइट ले लो, राइट तो इधर ही पड़ेगा, तो ये वाला राइट ले लो, नीचे की ओर आगे। अब she is facing toward south, हाँ ठीक तो है यार, साउथ की ओर फेस तो कर ही नहीं क्योंकि नीचे की ओर जा रही है और साउथ नीचे होता है। तो बताओ स्टार्ट वॉकिंग किस डायरेक्शन में गई थी, तो इस डायरेक्शन से शुरू किया था इसने, और इस डायरेक्शन में क्या होता है आपको पता है, ईस्ट इधर, वेस्ट इधर, नॉर्थ और साउथ, तो ईस्ट से ही शुरू किया है, इसलिए आपका ऑप्शन ईस्ट सही हो गया भाई, ठीक है। तो चलिए एटीन क्वेश्चन नंबर भी हमारा समाप्त हुआ। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। आपसे ये कह रहा है कि 43 P 16 M 19, देखो ये अच्छा क्वेश्चन है भाई, 43 P, यहाँ P छोड़ दो, मतलब इसको तुम ऐसे मान लो, बॉक्स बना लो, फिर 16, फिर M पे भी बॉक्स बना, यहाँ 19 लिख लो, इज इक्वल टू 46। और अगले में आपसे कह रहा है कि 11, यहाँ बॉक्स बना लो, 13, फिर से बॉक्स बना लो, 12 इज इक्वल टू 12। फिर आपसे थर्ड में पूछता है कि 16 बॉक्स बना लो, 18 पी की जगह बॉक्स बनाया, फिर एम की जगह एक और बॉक्स बना लो, फिर आपका 24 is equal to question mark, मतलब एक्स मान लो। तो देखो तुम जब भी ऐसा कुछ रहे तो साइन के साथ चलो, साइन मान लो। अगर तुम पी को प्लस मानो तो तुम पी को प्लस मानो, तो देखो 43 और 16 कितना हो जाएगा, अगर प्लस मानते हो तो 59 और 19 अलग अलग है ना, तो माइनस मान लो, नाइन, 59 को 19 से करोगे तो 40 आएगा, नहीं यार ये तो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है यार। अगर हम पी को माइनस मानते हैं, अगर पी को माइनस मानो, 43 माइनस 16 27, 27 और इसको प्लस, अरे यहाँ ये तो कर रहा है भाई, तो पी को तुमने माइनस मान लिया, पी को क्या मान लिया माइनस, और एम को क्या मान लिया प्लस, तो एम को यहाँ प्लस मान लो, तो 43 में से 16 गया 27, 27 और 19, ये 19 है तो कितना हो गया 47, सेटिस्फाई करके। यहाँ देखो 11 के बाद एम है, एम को हमने क्या माना है प्लस, तो 11 में से यहाँ प्लस मान लेते हैं, और 13 के बाद आपका क्या कह रहा है पी, पी को हम माइनस मान लेते हैं, 11 और 13 24, 24 माइनस 12 12, ये भी सेटिस्फाई कर गया, मतलब ठीक है। अब 16 पी, पी को हमने माना है माइनस और यहाँ एम को माना है प्लस, तो पहले प्लस वाले कर लो, 16 और 24 कितना हो गया आपका, ये आपका हो गया 40, फोर्टी में से एटीन हो गया तो आपका ये आ गया ट्वेल्व, तो इसका मतलब ठीक, नहीं नहीं फोर्टी में से एटीन गया तो ट्वेंटी टू आएगा ना, तो ये ट्वेंटी टू आपका सही है भाई, ठीक है। तो इसका मतलब option second is right. Hope आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा, ठीक है। तो अगर कोई भी फीडबैक की ज़रूरत है आप ज़रूर कमेंट पे रिस्पॉन्स करें। देखो आपसे कह रहा है एम ओ के, ठीक है, एम ओ के को क्या कह रहा है, एस टी एस, ठीक है यार। तो अब आपका एम क्या हो गया, एस हो गया, तो N O P Q R S six बढ़ गया। ओ तुम्हारा क्या हो गया, टी हो गया, तो P Q R S T five बढ़ गया। के तुम्हारा क्या हो गया, एस, तो L M N O P Q R S eight हो गया, मतलब ये यहाँ अलग अलग बढ़ रहा है। तो चलिए देखते हैं, एल से R, M N O P Q R, ये तो सिक्स बढ़ा, ठीक है, सेटिस्फाई कर गया। आई तुम्हारा Q, J K L M N O P Q eight, ठीक है, पी एच, लेकिन यहाँ गड़बड़ है क्योंकि यहाँ देखो के एस में कैसे आ रहा है, L M N O P Q R S, फिर से एट बढ़ रहा था, लेकिन यहाँ तो घट गया, पी से तुम्हारा एच हो गया, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है ना। इसका मतलब अब देखो पहले वो देख लो, जी से एम सिक्स बढ़ा क्या, H I J K L M, हाँ बढ़ गया। ओ से एन बढ़ा क्या, नहीं नहीं नहीं, इसका मतलब ये भी डिफरेंस बहुत इसका कम है, ये भी नहीं होगा। आर से देखते हैं X, S T U V W X, हाँ सिक्स बढ़ गया। जी से L, H I J K L पाँच, ठीक है। एम से U, N O P Q R S T U eight बढ़ गया, हाँ मतलब पहले क्या बढ़ता है सिक्स, फिर बढ़ता है फाइव, फिर बढ़ता है एट, सेटिस्फाई कर गया आपके क्वेश्चन को, तो ठीक है। इसको देख लेते हैं आर एक्स में, ठीक है, तो पहले वाले से ही है। ए आपका एफ में फाइव, ये भी ठीक है, B C D E F, लेकिन पी वाई में Q R S T U V W X Y, ये तो नाइन बढ़ गया लास्ट वाले में, तो एट बढ़ना था, इसलिए ये वाला नहीं होगा, तो ऑप्शन थर्ड आपका सही है। तो आज हमारा ये सेशन भाई कंप्लीट होता है, हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस के आपको सेट कराए REASONING के प्राइमरी टीचर का, जो आप आप देख पा रहे होंगे। तो हम आगे भी ऐसे ऐसे क्वेश्चंस लेकर आएंगे, ठीक है, और आपका ये सेशन कंटिन्यू रहेगा, रेगुलर बेसिस पे आएगा, तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। और प्रैक्टिस में लग जाओ, इसका आपका एग्ज़ाम भी नज़दीक है, सभी नोटिफिकेशंस आने वाले हैं, ठीक है। होप आपको अच्छा लगा होगा। तो आज हम आपसे विदा लेने का समय है, जिसे ऋषिराज, और इस चैनल पे, और अगर इस चैनल के आपको कोई भी दिक्कत आए, कोई भी फीडबैक की ज़रूरत हो, आप ज़रूर कमेंट करें, और अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं इस वीडियो, इस, इस चैनल को, ठीक है यार। चलिए, thank you, bye, take care.